Hello guys, welcome back Sunil Autocar. So आज आप सभी के सामने पेश है all new Hyundai Creta facelift 2024 की ये पूरी फ्रंट प्रोफाइल। अभी आपके सामने क्रेटा के यहाँ पे सेकंड बेस ई एक्स वेरिएंट खड़ा हुआ, तो भाई साहब आज इसी को प्रॉपर डिटेल में कवर करेंगे और देखेंगे क्या कुछ आपको ऑफर किया जाएगा इस वेरिएंट के साथ। सबसे पहले बता दें अगर आपको इसकी प्राइस रेंज तो भाई साहब इसका जो बेस मॉडल ई रहेगा 11 लाख से एक्स में स्टार्ट हो जाएगा एंड इसका टॉप मॉडल तो वही जाएगा अभी 25 लाख के आसपास। डीजल पेट्रोल आपको दोनों यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएंगे। एंड भाई साहब पहली वाली क्रेटा से काफी बड़े आपको उसमें अपग्रेड्स मिलते हैं, काफी बड़े से देखेंगे पूरी फ्रंट प्रोफाइल वगैरह यहाँ पे चेंज की जा चुकी है। पीछे कनेक्टेड टेलैम्प्स मिल जाएंगे, सिक्स एयरबैग्स आपको स्टैंडर्ड मिलेंगे, ट्रैक्शन टिपे में जैसे यहाँ पर रहेंगे काफी सारे फीचर्स। वेरिएंट्स की बात कर ले तो इसका base E, then E X, S, S optional, S X, S X tech and S X optional इसका टॉप मॉडल देखने को मिल जाएगा। सो आइए सबसे पहले चलते कार की फ्रंट प्रोफाइल की तरफ, देखते क्या आपको दिया गया, फिर चलेंगे कार के इंटीरियर में। सबसे पहले देखिए इसकी की ये भाई साहब फ्लिप रिमोट सेंट्रल लॉकिंग की मिलेगी, पीछे रहेगा Hyundai का लोगो। फ्रंट प्रोफाइल भाई साहब पहले वाले क्रेटा से पूरा अपग्रेड पूरा चेंज। यहाँ पे ग्रिल में बड़ा सा रहेगा Hyundai का लोगो, ब्लैक फिनिश में पूरी इसकी ग्रिल यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। साइड में यहाँ पे इसका DRL day time running lights इस वेरिएंट में इतने ही रहेंगे, अपर वेरिएंट्स में पूरा आपको कनेक्टेड डीआरएल्स मिल जाएंगे। एंड यहीं पे देखेंगे तो इंडिकेटर्स की प्लेसमेंट, प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स का पूरा सेटअप दिया गया, लो बीम के लिए प्रोजेक्टर्स, हाई बीम के लिए हैलोजन्स रहेंगे नीचे की तरफ। लोअर ग्रिल वगैरह पूरी ब्लैकआउट एंड ग्रे फिनिश में इसकी बड़े से मस्कुलर सी पूरी स्किड प्लेट और नीचे यहाँ पे इंजन गार्ड वगैरह भी आपको देखने को मिल जाएगा। एंड ग्राउंड क्लियरेंस आपको इस कार में मिलेगा 200 मिलीमीटर का, जो भाई साहब पहले से यहाँ पे 10 मिलीमीटर बढ़ाया जा चुका है इस कार का। बोनट पे यहाँ पे देख रहे हैं ना जो एरोडायनेमिक कट्स हैं वो भी पहले से आपको कुछ चेंज मिलेंगे। ये हमारी खड़ी पुरानी वाली क्रेटा, ये भाई साहब इसका टॉप मॉडल है, इस तरह को दिखती थी पहले, अभी देखेंगे तो इस तरह देखने को मिलती है। इसका ये पूरा फेसलिफ्ट। यहाँ पे देखेंगे तो इसका डुअल वाइपर एंड वॉशर की प्लेसमेंट। साइड प्रोफाइल ये रहने वाली इस कार की। 16 इंचेस के नॉर्मल से आपको स्टील में यहाँ पे देखने को मिलेंगे इस वेरिएंट के साथ, व्हील कवर्स के साथ साथ यहाँ पे Hyundai का लोगो। और यहाँ आगे पीछे दोनों में डिस्क ब्रेक्स यहाँ पे मिलेंगे। टायर प्रोफाइल दो सौ पाँच बटे पैंसठ आर सोलह इंचेस के यहाँ पर रहेंगे रेडियल के टायर्स। इतना कुछ यहाँ पे इसका ट्रैवल, ब्लैक कलर की देखेंगे क्लाइडिंग, नीचे भी हुई रनिंग बोर्ड। भाई साहब ये भाई साहब गंदा लग रहा है ना, फेंडर पे आपको इंडिकेटर्स मिल रहे हैं सेकंड बेस फ्रंट में भी, इसको उठा के उसमें कर देते तो ज़्यादा अच्छा लगता है देखने में। इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल इसके रहेंगे ये O R B Ms. A pillar बड़े सा पूरा ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में आपको देखने को मिलता है। डोर हैंडल, अंदर का भाई साहब पूरा व्यू दिखाए ना, पूरा चेंज। अभी देखिए कितना प्रीमियम सा लग रहा है इसका पूरा डैशबोर्ड पूरा फ्लैट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अभी बैठेंगे तब आपको दिखाएंगे डिटेल में। ये पिलर्स वगैरह मैट ब्लैक फिनिश में। और ये यहाँ पे रहने वाली गाड़ी की बेहतरीन सी पूरी रियर प्रोफाइल अभी देख रहे हैं ना, पूरा कनेक्टेड यहाँ पे टेलैम्प्स वगैरह रहेंगे। वारंटी की बात कर लीजिए तो तीन साल अनलिमिटेड किलोमीटर की यहाँ पे वारंटी देखने को मिल जाती है इस ऑल न्यू Hyundai Creta के साथ। व्हाइट कलर में काफी बेहतरीन सी लग रही, व्हाइट, ब्लैक, ग्रे, रेड, खाकी जैसे यहाँ पे काफी सारे कलर ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। तो रियर से भी आपको यहाँ पे पूरा कनेक्टेड है, इसके एलईडी टेलैम्प्स आपको मिलेंगे। यहाँ पे Hyundai का लोगो शर्ट एंड फिनिश में। इस फ्रेम में कोई भी आपको रियर वाइपर डिफॉगर यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। हाई माउंट स्टॉप लैम्प, ऊपर जाते हैं पे शार्क एंटीना, और इधर देखेंगे तो इस साइड आपको मिलेगी क्रेटा की यहाँ पे बैजिंग, बम्पर वगैरह डुअल टोन में, रिवर्स लाइट यहीं पे आपको देखने को मिलती है। और पीछे वाली भी काफ़ी मस्कुलर से लग रही है इसकी स्किड प्लेट। चार रहेंगे यहाँ पे रिवर्स पार्किंग सेंसर्स के पॉइंट्स। तो ये बढ़िया चीज़ है कि चार चार सेंसर्स मिल जा रहे हैं। इसकी प्लेट तो भाई ग्रे फिनिश में रहेगी, नीचे का ऐसा कुछ दिखेगा इसका पूरा रियर सस्पेंशन सेटअप, यहीं पे एग्जॉस्ट पाइप। तो बैक से आपने सब देख लिया ना, अभी आपको दिखाते हैं इसका बूट स्पेस। यहाँ से खोलेंगे तो ये भाई साहब देखिए ना काफ़ी बड़े से आपको मिलने वाला है इस सेगमेंट के यहाँ पे बूट स्पेस। पहले आता था फोर थर्टी थ्री लीटर का, वैसे समथिंग आपको मिलेगा इसमें बूट स्पेस। तो यहाँ पे पूरा सामान वगैरह रखिए, पार्सल ट्रे इस वेरिएंट के साथ आपको नहीं मिलेगी। सीट देखिए भाई साहब सिक्सटी फोर्टी रुपये में आपको अफोर्डेबल मिल जाती है, इनको चाहें तो ये बड़े से फोल्ड भी कर सकते हैं। नीचे यहाँ पे आपको मिलेगा इसका स्टेपनी वाला टायर, यहाँ पे देखेंगे इसका स्प्रे व्हील आपको दिया जा रहा है। एंड ये भी आपको सेम साइज का मिलेगा यहाँ पे 16 इंचेस का, मतलब कोई भी यहाँ पे आपको उसमें कॉस्ट कटिंग नहीं मिलेगी। ये भाई साहब देख रहे हैं ना, पीछे वाली जो सीट बेल्ट्स वाले वायर हैं वो यहाँ पे पूरा खुला छोड़ दिए गए, टेम्परेरी जैसे लग रहा है यहाँ पे काम किया गया है, इसको थोड़ा और अच्छा कर सकते थे। तो चलिए अभी इसको यहाँ पे कर देते हैं बंद। बूट स्पेस आपने यहाँ पे देख लिया, फिर चलेंगे कार के अंदर। उससे पहले यहाँ पे देखिए साइड में इसका फ्यूल कैप फिलर, यहाँ से आप इसमें डलवाएंगे पेट्रोल। 50 लीटर यहाँ पे फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है इस कार की। एंड साइड प्रोफाइल की बात की जाए तो पहले वाली क्रेटा की तरह ये आपको देखने को मिलेगी इसकी पूरी साइड प्रोफाइल। हालांकि इसके यहाँ पे लेंथ 30 मिलीमीटर की इंक्रीज की जा चुकी है, तो अभी आपको इसमें तैंतालीस सौ तीस एम एम की इसकी यहाँ पे लेंथ, सत्रह सौ नब्बे एम एम की इसकी विथ एंड सोलह सौ पैंतीस एम एम की इस कार की यहाँ पे हाइट देखने को मिल जाएगी। एंड व्हील बेस भी वही पहले की तरह आपको मिलेगा छब्बीस सौ दस मिलीमीटर का। तो ये इस गाड़ी के यहाँ पे पूरी साइड प्रोफाइल। अभी चलते हैं गाड़ी के अंदर, उससे पहले ऊपर देखेंगे यहाँ पे इसका हो गया शार्क एंटीना, हैंडल्स वगैरह चारों मिलेंगे सेम बॉडी कलर। खोलते इसके यहाँ पे डोर को, डोर ट्रिम वगैरह वही पहले की तरह आपको दिखेगी समथिंग डुअल टोन में। यहाँ पे पावर विंडो का कंट्रोल, ऊपर डोर ओपनर, नीचे स्पीकर्स, बॉटल के यहाँ पे प्लेसमेंट, फैब्रिक की सारी सीट्स आपको मिलती हैं इस वेरिएंट के साथ। अंदर बैठने के बाद ये रहेगा आगे का इसका पूरा डैशबोर्ड का व्यू, बढ़िया से टच स्क्रीन वगैरह यहाँ पे देख सकते हैं। रियर पैसेंजर के लिए यहाँ पर रहेंगे एसी वेंट्स, दो दो बाइसेप टाइप सी यूएसबी के पोर्ट्स, यहाँ पर छोटा मोटा स्पेस और लेग रूम, नी रूम वगैरह पे देख सकते हैं, बेहतरीन से आपको मिल जाएगा। इस गाड़ी के हिसाब से एकदम कंफर्टेबल होकर बैठेंगे। पीछे पार्सल ट्रे आपको नहीं मिलती, आपको यहाँ पे बाद में लगवानी पड़ेगी इस वेरिएंट के साथ। हेडरेस्ट दोनों ही आपको यहाँ पे इसमें एडजस्टेबल ऑफर किए जाएंगे इस वेरिएंट के साथ। तीन तीन पॉइंट्स भाई साहब आपको मिलेंगे सीट बेल्ट्स के। आर्मरेस्ट भी भाई साहब आपको मिल जाता है सेकंड बेस वेरिएंट से ही। ये काफ़ी बढ़िया हो गया इसका पूरा सिटिंग अरेंजमेंट। डोर ट्रिम यहाँ की आप देख लीजिए। और आगे अभी चलते हैं, आगे आपको दिखाते हैं प्रॉपर बैठ के क्या कुछ रहेगा आगे डैशबोर्ड में। एंड यहाँ पे देख रहे हैं पूरा भाई साहब चेंज पहले से। रूफ लाइट वही आपको मिलेगी यहाँ पे पीली वाली। इधर जाएंगे तो इसका ग्रैब हैंडल, एसी वेंट्स। चलिए निकलते हैं, फिर चलते हैं ड्राइवर साइड की तरफ, वहाँ से पूरा कवर करते हैं इस कार को। डोर्स में यहाँ पे चाइल्ड लॉक्स, और ये है भाई साहब इसकी ड्राइवर साइड वाली पूरी डोर। सेम आपको बॉडी कलर यहाँ पे डोर हैंडल्स मिलेंगे। ये रहेगी इसकी डोर ट्रिम। यहाँ पे आपको मिलते हैं चारों पावर विंडोज के कंट्रोल्स, लॉक अनलॉक के बटन्स, ओ आर बी एडजस्टमेंट के कंट्रोल्स, नीचे यहाँ पे स्पीकर्स, बॉटल होल्डर की प्लेसमेंट। ये आगे का भाई साहब बेहतरीन सा पूरा डैशबोर्ड। पहले वाली क्रेटा से भाई साहब पूरा चेंज। सीट्स वगैरह यहाँ पे देख लीजिए, फैब्रिक यहाँ पे रहेंगी सारी।
और हाइट एडजस्टमेंट, सीट रिक्लाइन दोनों ऑप्शन आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। नीचे इसका रहेगा भाई साहब fuel lid opener, manual transmission के इसके एबीसी पैडल्स, आगे का बोनट खोलने का लीवर यहाँ पे इस साइड दिया गया है। बाकी इधर आएंगे आइडियल स्टार्ट आपका button, traction control, headlamp adjuster वाले स्विच, ये काफी सारे कंट्रोल्स।
तो गाइस अभी आ चुके हैं Hyundai Creta के सेकंड बेस यानी कि ई एक्स वेरिएंट के अंदर। ये देख लीजिए इसका पूरा पे डैशबोर्ड का व्यू, टच स्क्रीन वगैरह आपको मिल जाएगी। सबसे पहला काम ऑन करेंगे इसके इग्निशन को। ये भाई साहब पूरा डिजिटल आपको देखने को मिलेगा। इसका ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, काफी सारी यहाँ पे चेक लाइट्स वगैरह, ये इसका पूरा स्टीयरिंग व्हील, यहाँ पे Hyundai का लोगो, इस साइड यहाँ पे आपको उसमें एमआईडी के कंट्रोल्स मिल जाएंगे। इधर जाएंगे तो यहाँ पे टेलीफोनिक इंफोटेनमेंट वाले सारे कंट्रोल्स लेफ्ट साइड में। सिल्वर फिनिश यहाँ पे रहेगी, फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग मिलेगा, कोई रैप वगैरह नहीं रहेगा। एडजस्टमेंट की बात कर ले तो ये आपको भाई साहब टिल्ट टेलीस्कोपिक भाई साहब दोनों ही एडजस्टमेंट आपको देखने को मिल जाएंगे। इस साइड जाएंगे तो यहाँ पे नॉर्मल से हेडलैम्प्स के कंट्रोल दिए गए, मैनुअल रहेगा। इधर जाएंगे तो यहाँ पे वाइपर्स के कंट्रोल्स। क्लस्टर की बात करें तो यहाँ पे रहेगी काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन इसके एमआईडी स्क्रीन में। इधर स्पीड वगैरह दिखेगा, इधर आरपीएम मीटर, ये देखेंगे फ्यूल गेज वाले यहाँ पे बार्स, इधर जाएंगे टेम्परेचर वाले बार्स देखने को मिल जाएंगे। तो अभी डोर खोलिए देखिए, उसकी यहाँ पे वार्निंग दिखा रहा है, इसको पहले बंद करते हैं। ये हो गया भाई साहब बंद। और यहाँ पे ड्राइव असिस्ट हो गया, क्लस्टर वगैरह, TPMS, tyre pressure mounting system, और प्रेस करेंगे तो ऑटो स्टार्ट स्टॉप वाला हो गया, drive assist, cluster light, door convenience unit, reset, ये काफ़ी सारी आपको चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। आउटसाइड टेम्परेचर, कितनी गाड़ी चल रही है वो चीज़ें यहाँ पे, बाकी ट्रिप एवरेज, माइलेज रेंज, ये सब आपको दिख जाएगा इसके एमआईडी स्क्रीन में। और इसके बाद अब आते हैं भाई साहब इसके डैशबोर्ड की तरफ। ये रहेगा इसका प्रॉपर पूरा व्यू। यहाँ पे मिलती है आपको टच स्क्रीन, कनेक्टिविटी आपको इसमें एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले, यूएसबी ऑप्शन ये सारी मिल जाएंगी। एंड आप सोच रहे हैं भाई साहब रिवर्स पार्किंग कैमरा भी है, बट ऐसा कुछ नहीं है। ये मैंने लगाया, यहाँ पे कुछ भी नहीं, यहाँ पे सेंसर्स के आप देख सकते हैं इन्फॉर्मेशन बीप कर रहा है। कैमरा नहीं मिलेगा, टच स्क्रीन आपको मिल जाएगी। बाकी स्पीकर्स वगैरह रहेंगे, वॉल्यूम वगैरह के सारे कंट्रोल्स यहाँ पे, ट्रैक वगैरह, मीडिया, रेडियो, ये सारी चीज़ें अपने हिसाब से यहाँ से बटन से भी कंट्रोल कर सकते हैं। ये देख रहे हैं जो थोड़ी आपको गोल्डन टाइप के फिनिश मिलती है ना, यही चीज़ भाई आपको टॉप टॉप मॉडल में भी मिलती है, वही इसमें भी देखने को मिलेगी।
यही चीज़ भाई आपको
ये देखिए पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक। एंड इसमें एक काम ये अच्छा किया ना, जैसे टॉप में भी पूरी एक ही में मर्ज आती है तो देखने में भाई सब दूर से वैसे लगती है। हालांकि ये यहाँ पे स्क्रीन नहीं रहेगी, बट ब्लैक फिनिश ऐसा देगी, देखने में प्रीमियम फील देगी आपको ये वेरिएंट भी। एसी वेंट्स यहाँ पे इसके रहने वाले हैं, सेंटर में देखेंगे हैजल लाइट का स्विच, मैनुअल एसी के यहाँ पर रहेंगे सारे कंट्रोल्स। ये बारह वोल्ट का यहाँ पे charging outlet, type A type C दोनों यूएसबी के पोर्ट्स, यहाँ पर रहेगा बढ़िया सा स्पेस। एंड ये इसका सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन। यहाँ पे भी सिल्वर फिनिश आपको देखने को मिलने वाली है। इधर जाते तो दो ग्लास होल्डर्स, यहाँ पे हो गई हैंड ब्रेक, ये इसका आर्म रेस्ट। इसको खोलने भी बड़े से आपको देखेंगे तो यहाँ पे स्टोरेज स्पेस देखने को मिल जाएगा, खुद भी अपना सामान रख सकते हैं। डोर ट्रिम पूरी देख लीजिए, यहाँ पे डुअल टोन में। एयरबैग्स तो भाई साहब सिक्स हो गए ना, चाहे बेस में जाइए चाहे टॉप में जाइए, सभी में आपको सिक्स एयरबैग्स देखने को मिल जाएंगे। ये बढ़िया काम हो गया कि यहाँ पे आपको थोड़ा आपको अभी रबड़ ऐसी नीचे लगे तो फोन वगैरह रखेंगे, फिसलेगा नहीं, मतलब इधर उधर नहीं जाएगा। ग्लव बॉक्स खोलते तो नॉर्मल आपको दिया गया, यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह कुछ भी सामान और रख सकते हैं। मैनुअली एडजस्टेबल यहाँ पे इसका आई आर वी एम, यहाँ पे इसका सन ग्लास होल्डर, रूफ लाइट वही भाई साहब पीली वाली रहेंगी इस वेरिएंट के साथ। यहाँ पे माइक वगैरह हो गया। इधर जाएंगे तो आप सनवाइजर एंड टिकट होल्डर आपको देखने को मिल जाएगा। इधर यहाँ पे देखेंगे तो वैनिटी मिरर भी आपको देखने को मिलता है इसके सनवाइजर में। बाकी ये ग्रैब हैंडल पीछे का हम लोगों ने पे बैठ के देख ही लिया, इसका स्पेस वगैरह।
तो यही था Hyundai Creta EX variant के अंदर का पूरा डैशबोर्ड जो आपने यहाँ पे देखा। यहाँ पे भाई साहब जितने फीचर्स आपको मिल जा रहे हैं, चाहे वो टच स्क्रीन या हो रिमोट सेंसर लॉकिंग की, या हो व्हील कवर, या हो डिजिटल क्लस्टर, या हो भाई साहब six airbag, traction TPMS। तो ये सब हो गया ना। अब निकलते हैं गाड़ी के बाहर, फिर बात करते हैं इस गाड़ी के engine spec, pricing and features के बारे में। आइए ऑफ करते हैं इसके क्लस्टर को।
सो यही था इस कार के अंदर का पूरा पे डैशबोर्ड वगैरह। सबसे पहले निकालते भाई साहब इसकी चाबी को एंड डोर को करते बंद, फिर बात करते फाइनली इसके engine spec, pricing and features के बारे में। तो जैसे कि जानते हैं आपको उसमें डीजल पेट्रोल दोनों ही ऑप्शंस मिल जाते हैं, जिसमें पंद्रह सौ सीसी के दोनों इंजन ऑप्शन आपको ऑफर किए जाएंगे। तो ये आपका देख रहे हैं यहाँ पे 1.5 लीटर का बड़े सा MPI four cylinder petrol engine option, जिसमें आपको 115 पीएस की पावर, एक सौ चौवालीस एनएम का टॉर्क मिल जाएगा, समथिंग वही 17 केएमपीएल का माइलेज इस कार के साथ। डीजल में जाएंगे तो वहाँ पे आपको 1.5 लीटर का बड़ा सा four cylinder CRDI diesel engine option मिलता है, उसमें आपको 116 पीएस की पावर एंड 250 एनएम का टॉर्क मिलेगा, समथिंग वही 20 से 21 केएमपीएल का माइलेज इस कार के साथ। और अब बात करें फाइनली अगर इसकी प्राइसिंग के बारे में, जो इसका देख रहे हैं second base E X petrol variant, तो ये आपको पड़ने वाला है बारह लाख सत्रह हज़ार एक्स शोरूम एंड चौदह लाख पंद्रह हज़ार के आसपास जाएगा ऑन रोड लखनऊ। यहीं पर अगर आप इसका ई एक्स डीजल लेंगे तो आपको पड़ेगा तेरह लाख सड़सठ हज़ार एक्स शोरूम एंड पंद्रह लाख छियासी हज़ार जाएगा on road Lucknow. Safety features में आपको इस कार में ABS with EBD, six airbags, reverse parking sensor, speed alert system, seat belt warning, traction TPMS जैसे आपको उसमें काफी सारे फीचर्स मिल जाएंगे। तो यही था आज का हमारा वीडियो इस ऑल न्यू Hyundai Creta के ई एक्स वेरिएंट पे। अगर आज का हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक जो करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।